नमस्कार, एक बार फिर मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर। तो आज मैं आपके सामने Himachal Pradesh Assistant Professor का पेपर अभी कुछ दिन पहले ही हुआ है, इस पेपर को लेके आया हूं। और ये पेपर बहुत ज़्यादा अच्छा पेपर है, ना ज़्यादा डिफिकल्ट लेवल का है ना ज़्यादा कठिन लेवल का है। तो इस पेपर को आज हम देखेंगे Himachal Pradesh के अंदर assistantprofessor का। तो इसके अंदर शुरुआती क्वेश्चन है, ये सारे के सारे Himachal Pradesh के जो जीके हैं उनसे रिलेटेड हैं, तो इसको मैं स्किप कर देता हूँ और जो हमारे politicalscience के हैं मैं वहाँ से स्टार्ट करूँगा। तो आइए देखते हैं, सत्रहवें क्वेश्चन से शायद स्टार्ट है ये। तो यहाँ से स्टार्ट है politicalscience के क्वेश्चंस। तो आइए स्टार्ट करते हैं इसको। सत्रहवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से किस विचारक के अनुसार ध्रुवीकृत बहुलवादी प्रणाली राजनीतिक गतिहीनता को जन्म देती है और कभी-कभी लोकतंत्र को भी छिन्न-भिन्न कर देती है? तो जो जितनी भी बात अगर देखें हम राजनीति के अंदर पॉलिटिकल, पॉलिटिकल या पार्टीज़ के बारे में हो या पॉलिटिकल ध्रुवीकरण के बारे में बातें हो, तो ये सर्टोरी के साथ जोड़ा जाता है। सर्टोरी और दुवर्जर, इन्होंने पार्टी पॉलिसी के ऊपर बहुत काम किया है, लेकिन जो इन्होंने पोलराइजेशन की बात करी है, पॉलिटिक्स ध्रुवीकृत करने की, तो ये बात करी है सर्टोरी ने। तो इसका सही आंसर था ए सर्टोरी। निम्नलिखित में से किस पुस्तक में एस ई फाइनर इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि संवैधानिक प्रणाली की स्थिरता दो बातों, वैधता और सहभागिता पर निर्भर करती है? तो ये जो उन्होंने कही थी ये बात, ये the man on horseback horseback, तो इस पुस्तक के अंदर उन्होंने ये बात कही है कि संवैधानिक प्रणाली दो बातों पे, वैधता और सहभागिता के ऊपर निर्भर करती है। उन्नीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, निम्नलिखित में से किसने प्लेटो को मुक्त समाज का शत्रु घोषित किया? तो प्लेटो को मुक्त समाज का जो प्लेटो, तो जो ये इसका आंसर है कॉल पॉपर। कॉल पॉपर ने प्लेटो, मार्क्स और हीगल को मुक्त समाज का शत्रु कहा था। और जो इनकी पुस्तक थी the open society and enemy, the the open society and its enemies, तो इस पुस्तक के अंदर इन्होंने प्लेटो, मार्क्स और हीगल को ओपन सोसाइटी का दुश्मन कहा था। और इनका एक बहुत famous idea theory of falsification, theory of falsification, जिसके अंदर उन्होंने बताया था कि कोई भी सिद्धांत जब तक कोई भी सिद्धांत पूर्ण रूप से किसी भी चीज़ की व्याख्या नहीं कर सकता, कोई नया सिद्धांत आके उसकी कमियों को उजागर करके फिर दोबारा नया सिद्धांत बन जाता है, तो कोई भी थ्योरी अपने आप में पूर्ण नहीं होती है। तो इन्होंने थ्योरी ऑफ फॉल्सिफिकेशन का भी सिद्धांत दिया था। तो इसका आंसर था ऑप्शन डी। बीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, सामाजिक न्याय निम्नलिखित में से कौन सा प्रतिमान सही ढंग से सम्मिलित नहीं है? तो इसके अंदर स्वीकृति अधिक, अधिकारों का संरक्षण ये डेविड ह्यूम से जुड़ा हुआ सही है। हर्बर्ट साइमन, ये हर्बर्ट साइमन जुड़े हुए हैं हर्बर्ट स्पेंसर माफ कीजिएगा। योग्यता के अनुरूप वितरण, तो इसके साथ ये जुड़े हुए हैं। आवश्यकता के अनुरूप वितरण, तो इसके साथ पीटर क्रॉप्टिन जुड़े हुए हैं। लेकिन जो ये उपयोगितावाद, उपयोगिता के अनुरूप वितरण, तो इसके साथ फ्रैंक हैक नहीं जुड़े हुए हैं। ये एक लिबर्टेरियन विचारक थे और इसके अंदर नॉजिक हो गया, हयाक हो गया, फ्रीडमैन हो गए, ये सभी लिबर्टेरियन विचारक थे। तो इन्होंने इसका पक्ष नहीं किया है और उपयोगिता के आधार पे हम देखते हैं जो यूटिलिटेरियन विचारक होते हैं उसके साथ जुड़े होते हैं। तो इसका सी आंसर सही सही नहीं मेल है, तो इसका सी आंसर ही सही था। इक्कीसवां क्वेश्चन जो कि इस प्रकार है, सी राइट मिल ने द पावर इलीट 1956 के कुलीन कुलीनों का सामान्य विश्लेषण प्रस्तुत किया है। तो उन्होंने अमेरिका की जो यूएस के अंदर विकसित पूंजीवाद है उसके अंदर इन्होंने कुलीनों के सामान्य विश्लेषण को प्रस्तुत किया था और उन्होंने तीन चीज़ को बताया था इसके अंदर प्रमुख। एक इन्होंने तीन औद्योगिक संकुल का नाम दिया था उनकी सोसाइटी को अमेरिका के अंदर। तो उन्होंने तीन आधार पर बताया था। पहले में बताया था उन्होंने कि जो जो मिलिट्री है वहाँ की वो हो गई, और जो वहाँ की कॉरपोरेट क्लास हो गए वो हो गए, और तीसरे पर जो उनकी पॉलिटिकल क्लासेस हैं, इन तीनों का नेक्सस बन के एक औद्योगिक संकुल नामक एक उन्होंने सिद्धांत दिया था। तो ये इसी के साथ जुड़े थे। तो इन्होंने यूएस के विकसित यूएसए के विकसित पूंजीवाद के बारे में ये बात कही थी। आइडियोलॉजी आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया नामक पुस्तक के लेखक हैं कार्ल मैनहाइम। और कार्ल मैनहाइम ने ये बात कही थी कि जो भी आइडियोलॉजी है, जो रूलिंग क्लास होती है उसके द्वारा बनाई जाती है। इसके अंदर उन्होंने बताया था आइडियोलॉजी ऑफ यूटोपिया के अंदर जो भी उनका रूलिंग क्लास का जो कार्य करते हैं वो उसको एक प्रकार से रीइंस्टेट करने के लिए नहीं, जो जो कर रहे हैं वो सही कर रहे हैं। तो इसलिए कार्ल हैनवाई ने ये बात कही थी और ये आइडिया एंड यूटोपिया के विचारक के साथ जुड़े हुए हैं। निम्नलिखित में से कौन एक सही है? तो इसके अंदर डी ऑप्शन ही सही था। कैबिनेट शब्द भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन में उल्लेखित है। तो कैबिनेट शब्द का उल्लेख तीन सौ बावन में कहा गया। तीन सौ बावन के अंदर ही कैबिनेट के द्वारा ही राष्ट्र के अंदर आपातकाल की राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की जाती है। तो ये कैबिनेट की सलाह पर ही कही जाती है तीन सौ बावन आर्टिकल के तहत। तो इसका आंसर था ऑप्शन डी। चौबीसवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 105 एक निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो जो भारतीय संविधान का जो 105वां अनुच्छेद है वो संबंधित है संसद में विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। जो सांसदों को संसद के अंदर बोलने की अभिव्यक्ति होती है, वो किसी भी संस्था या किसी के खिलाफ भी कुछ भी बोल सकते हैं, उनके ऊपर कोई केस नहीं होता या कोई अवमानना नहीं होती उन, उनके ऊपर। तो ये जुड़ा हुआ है संसदों के सांसदों के विशेषाधिकार से। तो ये आर्टिकल 105 ए के तहत जुड़ा हुआ है।
निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद अच्छाधान के सिद्धांत यानी doctrine of eclipse, doctrine of eclipse से संबंधित है, जिसके अनुसार कोई भी कानून जो मौलिक अधिकारों से असंगत है संविधान में अमान्य नहीं है। तो ये बात कही गई है तेरह तेरह एक में ये बात कही गई है। निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक कार्ल मार्क्स द्वारा नहीं लिखी गई? तो कार्ल मार्क्स के द्वारा the the philosophy of history नहीं लिखी गई थी, ये पुस्तक लिखी गई है हीगल के द्वारा। हीगल को याद रखें, इन्होंने ये पुस्तक लिखी थी। और the power of the poverty of philosophy Marx ने लिखी है, दास कैपिटल लिखी है, द कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो लिखी है। और एक चीज़ और याद रखें कि इन्होंने कब कब लिखी है, इनको व्यवस्थित करने के लिए कई बार एग्जाम के अंदर पूछ लेते हैं, तो उनका व्यवस्थित क्रम भी याद रखें। और इन्होंने हीगल के साथ जो किताबें लिखी थी उनको भी याद रखें, कई एग्जाम में मैंने देखा है कि पूछ लिया जाता है। अपने संविधान के वर्गीकरण में अरस्तु ने प्रदर्शित किया कुलीन तंत्र का विकृत रूप। तो अरस्तु ने कुलीन तंत्र के विकृत रूप में अल्पतंत्र यानी ओलिगार्की को, ओलिगार्की को उन्होंने ओलिगार्की को विकृत रूप में वर्णित किया था। Six livres de six livres de la Republica नामक के पुस्तक कौन, पुस्तक के लेखक कौन थे? तो ऐसे क्वेश्चन को हम सिर्फ याद ही कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते हैं। तो इसके जो लेखक थे वो जॉन बोदा थे। किसने कहा कि दैवीय कानून ईश्वर ईश्वर द्वारा मानव सृष्टि के लिए निर्धारित कानून है? तो ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजिंग है, क्योंकि जो ऑफिशियल Answer key के अंदर जो HP Himachal Pradesh assistant professor द्वारा दी गई है, उन्होंने जॉन ऑस्टिन को बताया है, लेकिन जितना मैंने मैं समझ पाया हूँ इस क्वेश्चन को, तो इसके इंसान से संत एगस्टाइन हो सकता है, क्योंकि वो चर्च और टू स्वार्ड ऑफ थ्योरी की बात करते हैं, इसके अंदर चर्च की बात करते हैं वो, और थॉमस एक्विनास भी हो सकते हैं, इन दोनों में से कोई हो सकते हैं, ये भी चर्च और इन सब की बात करते हैं। लेकिन जो जॉन ऑस्टिन है, इन्होंने सोवरेनिटी की थ्योरी दी थी, आपको याद होगा, तो monistic monistic theory of sovereignty की दी थी। और ये मेरे ख्याल से मुश्किल है, आप एक बार कंफर्म करके मुझे बताएं कमेंट बॉक्स में इसका प्रॉपर आंसर। कौटिल्य द्वारा दिए गए विदेशी विदेश संबंधों के संचालन में कौन सी नीति सम्मिलित नहीं है? तो जो इसमें सम्मिलित नहीं थी वो विजिगीषु सम्मिलित नहीं है, संधि संबंधित है, विग्रह संबंधित है, संश्रय संबंधित है, विजिगीषु से संबंधित नहीं है विदेशी संबंधों से। राजनीतिक संस्कृति का अभिप्राय है, तो राजनीतिक संस्कृति का अभिप्राय है राजनीतिक मूल्य, विश्वासों में विश्वासों का दृष्टिकोण, जो हमारा राजनीति के प्रति एक दृष्टिकोण होता है उसके प्रति हमारी जो मान्यताएं होती हैं वही पॉलिटिकल कल्चर का निर्माण करती है। और पॉलिटिकल कल्चर की जो अवधारणा दी थी वो आलमंड द्वारा दी गई है, याद रखें, आलमंड द्वारा, आलमंड वर्ब द्वारा दी गई थी ये विचार कल्चर थ्योरी के ऊपर। और इन्होंने बताया था कि पैरोकियल सब्जेक्ट और पार्टिसिपेटरी तीन आधार पे कल्चर को इन्होंने डिफाइन किया था।
निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष का ना, नाम मनोनीत करता है? एक मिनट, स्किप हो गया था, माफ कीजिएगा। निम्नलिखित में से कौन संसद के दोनों सदनों की कार्यवाही में भाग ले सकता है? तो जो संसद के दोनों कार्रवाइयों में भाग ले सकते हैं वो होते हैं भारत के महान्यायवादी, तो controller auditor general of India. और इसका जो वर्णन है आर्टिकल छिहत्तर के अंदर कंट्रोलर एंड अटॉर्नी जनरल का वर्णन है, माफ़ कीजिएगा, अटॉर्नी जनरल का वर्णन है आर्टिकल छप्पन छिहत्तर के अंदर। और इनके बारे में बताया गया कि संसद की दोनों कार्रवाइयों में भाग तो ले सकते हैं परंतु ये वोट नहीं कर सकते, ये किसी भी कानून या निर्णय निर्माण के ऊपर वोट नहीं कर सकते, लेकिन कार्रवाई में भाग ले सकते हैं ये। निम्नलिखित में से कौन संसद की लोक लेखा समिति के अध्यक्ष का नाम मनोनीत करता है? तो जो लोक लेखा समिति होती है पीएससी, पब्लिक अकाउंट कमेटी, तो पीएससी का जो नाम अध्यक्ष कर, वो करते हैं वो लोकसभा के अध्यक्ष होते हैं। और एक ही भारत के अंदर रीति बनी हुई है कि जो पीएससी का सदस्य होता है वो विपक्ष, विपक्ष का नेता ही द्वारा नेता को ही बनाया जाता है। तो ये परंपरा ट्रेडिशनल भारत के अंदर चलता हुआ आ रहा है, जो लीडर ऑफ ऑपोजिशन होता है उसी को बनाया जाता है पीएससी का अध्यक्ष। निम्नलिखित में से कौन अराजकतावादी नहीं है? तो आप जानते हैं जैसे कि कौन अराजकतावादी नहीं है, तो ये कांट है। कांट इसके अंदर अराजकतावादी नहीं है, ये एक लिबरलिस्ट एनलाइटनमेंट के थिंकर थे। और ये बुकानिन हो गए, प्रोधन हो गए, क्रॉप्टी क्रॉप्टिकिन हो गए, ये सारे अराजकतावादी थे जो शासन व्यवस्था के अंदर व्यवस्था को परिवर्तन करने की बात करते हैं और व्यवस्था को नहीं मानते हैं ये। तो ये सारे जुड़े होते हैं अराजकतावाद के साथ। और प्रोधन ने प्रॉपर्टी एज थेफ्ट का भी कॉन्सेप्ट दिया, याद रखें प्रोधन का प्रॉपर्टी एज थेफ्ट का कॉन्सेप्ट। निम्नलिखित में से कौन एक अच्छे शोध का मापदंड नहीं है? तो जो एक अच्छे शोध का मापदंड नहीं है फॉर्मलिज्म यानी रीतिवाद। रीतिवाद यानी कि जिसे आप देख सकते हैं कि अच्छे शोध में व्यवस्थित अध्ययन होता है, तार्किक अध्ययन भी होता है, अनुभव अनुभाविक अध्ययन भी होता है, एम्पिरिकल स्टडीज। लेकिन जो ये रीतिवाद है कि एक रीति के तहत ही हमें ऐसा ऐसा करना है, तो ये चीज़ एक अच्छे शोध के अंदर नहीं मानी जाती है। बाकी इन सभी को अच्छे अच्छे शोध के अंदर व्यवस्थित अध्ययन, अनुभाविक अध्ययन और तार्किक अध्ययन को माना जाता है। एक अच्छे अनुसंधान में निम्नलिखित चरण पाए जाते हैं। तो जो अच्छे अनुसंधान यानी कि हम अनुसंधान कर रहे हैं तो उसके अंदर क्या-क्या चरण होते हैं। तो सबसे पहले उद्देश्यों का निर्धारण होता है कि हम किस ऑब्जेक्टिव के लिए किसी संशोधन को किसी अनुसंधान को कर रहे हैं, रिसर्च को कर रहे हैं। तो सबसे पहले उसका उद्देश्य का निर्धारण होता है। फिर उसके बाद डाटा कलेक्शन होता है, यानी आंकड़ों का संग्रह करते हैं हम। फिर फिर उसके बाद होता है आंकड़ों का विश्लेषण, कि उसका इवोल्यूशन करते हैं कि हाँ ये सही है या गलत है। फिर परिमाणों की व्याख्या की जाती है, जो हम करते हैं उसकी व्याख्या की जाती है। तो इसका सही सही आंसर था D, first three second and fourth.
सैंतीसवां क्वेश्चन कि इस प्रकार है, सर्वेक्षण अनुसंधान में मुक्त प्रश्नों का क्या अर्थ है? तो जो मुक्त प्रश्न होते हैं सर्वेक्षण के अंदर, तो मुक्त क्वेश्चन आप जान लें, ओपन एंडेड क्वेश्चन जो होते हैं, जैसे कि मैंने किसी आ, किसी ने किसी से पूछा कि मान लीजिए आपको चाय पसंद है या कॉफ़ी पसंद है, तो उनको चाय या कॉफ़ी में से ही किसी एक को चुनना पड़ेगा, तो ये क्लोज एंडेड क्वेश्चन हो गया। लेकिन जो ओपन एंडेड क्वेश्चन होता है वो इस प्रकार होता है कि मान लीजिए मैंने पूछा किसी से कि आपको क्या पसंद है खाने के अंदर, तो उसके अंदर उनकी वैरायटी ऑफ चॉइस आ सकती है कि मुझे चाय भी पसंद है, कॉफ़ी पसंद है, दाल चावल भी पसंद है या कढ़ी चावल पसंद है, वो अलग अलग चॉइस बता सकते हैं। तो ये एक मुक्त प्रकार का प्रश्न होता है, ओपन एंडेड प्रश्न होता है। तो ओपन एंडेड प्रश्न के लिए जो अच्छी चीज़ होती है वो प्रश्नों के विकल्प नहीं, प्रश्नों के बहुत सारे विकल्प होते हैं, बहुउत्तरीय विकल्प होते हैं। तो इसका सी आंसर सही था, प्रश्नों के बहुविकल्पीय अर्थ अर्थ होते हैं इसके अंदर, तो इसको ओपन एंडेड क्वेश्चन कहा जाता है, सर्वेक्षण कहा जाता है। शैक्षणिक उपलब्धि किस प्रकार का चरण है, चर है? तो शैक्षणिक उपलब्धि है वो एक प्रकार का मध्यस्थ चर है, मेडिएटिंग चर है। निम्नलिखित में से कौन खाद्य सुरक्षा के संरक्षण के स्तंभ में शामिल नहीं है? तो ये स्थिरता शामिल नहीं है, बाकी विकास, पहुंच और उपलब्धता, तो ये सब, सब सभी खाद्य सुरक्षा के अंदर सम्मिलित हैं। नारीवादी लेखक, तो इसमें आप खुद ही देख सकते हैं, सरोजिनी नायडू तो राजनेता थी, ये भी राजनेता थी, इंदिरा गांधी हमारे देश के प्रधानमंत्री। जो इसके अंदर रोजमेरी ग्रांट है, ये एक नारीवादी लेखक थी, उन्होंने यथार्थवादी सिद्धांत में पितृसत्तावाद का समर्थन किया था।
पचास इक्यावन नंबर से स्टार्ट। शीत युद्ध शब्द का प्रथम प्रयोग बर्नार्ड ब्रूच।
चालीसवां क्वेश्चन जो किस प्रकार है, कौन सा देश संयुक्त राज्य संयुक्त राष्ट्र संघ की उपनिवेशवाद समिति का प्रथम अध्यक्ष था? तो जो first chairman of decolonisation committee, तो इसके अध्यक्ष था Bharat. Who coined the term United Nation? तो यूनाइटेड नेशन का कर, जो टर्म कंसोलिडेट किया था, शब्द गढ़ा था संयुक्त राष्ट्र का, तो ये फ्रैंकलिन द रूजवेल्ट द्वारा इसको बनाया गया था, कॉइंट किया गया था। निम्नलिखित में से किस विचारक ने सार्वजनिक और निजी प्रशासन के बीच अंतर का समर्थन किया था? तो इसके अंदर जो इन्होंने सार्वजनिक और निजी प्रशासन में जो अंतर स्पष्ट किया है उसके अंदर स्टैम्प ने किया है, जॉर्जिया स्टैम्प, साइमन ने किया है, एप्लबी ने किया है, लेकिन जो फॉलेट है एमपी फॉलेट द्वारा नहीं किया गया है, तो इसका सेकंड आंसर ही सही था, फर्स्ट सेकंड और थर्ड। भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाएं सम्मिलित है? तो इतना आसान क्वेश्चन था ये, आप देख सकते हैं, इसके अंदर 22, भारतीय संविधान की आठवीं सूची के अंदर 22 सूचियां सम्मिलित हैं।
निम्नलिखित में से कौन सा देश सार्क का सदस्य नहीं है? तो जो सार्क का सदस्य नहीं है वो म्यांमार इसका सदस्य नहीं है सार्क का, बाकी सभी इसके सदस्य हैं। यूएस में अंतर्राष्ट्रीय राजनीति की पहली पीठ किसके नाम से स्थापित हुई? तो ये वुड्रो विल्सन के नाम पे यूएसए के अंदर पहली पीठ वहाँ पे स्थापित हुई थी। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 प्रदान करता है, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है भारतीय संविधान का। अभी यूजीसी नेट के अंदर भी पूछा गया था भा, इसके भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के बारे में, तो इसको आप अच्छी तरीके से समझ के जाएं अगर कभी पेपर देने जा रहे हैं। तो इसके अंदर जीवन और निजी संपत्ति, निजी स्वतंत्रता का सुरक्षा का अधिकार है, शिक्षा का अधिकार है, मरने का अधिकार नहीं प्रदान किया गया है, तो ये भी बात सही है। तो उपयुक्त सभी, तो इसका आंसर था डी। निम्नलिखित में से किन शब्दों को सातवें संशोधन 1956 द्वारा संविधान से हटाया गया था? तो ये हटाया गया था राज प्रमुख और उप राज प्रमुख को सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा।
पचास इक्यावन नंबर से स्टार्ट। शीत युद्ध शब्द का प्रथम प्रयोग
भारतीय संविधान के अनुच्छेद 348 के अनुसार उच्चतम न्यायालय में कार्रवाई हेतु किस भाषा का प्रयोग मान्य है? तो ये अंग्रेजी भाषा को अभी तक लागू किया गया है। ये उच्चतम न्यायालय ने सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसी के इसी में कार्य होता है, क्योंकि अभी तक भारत की कोई नेशनल लैंग्वेज नहीं है, राजभाषा है जिसके अंदर राज्य के अंदर कार्य होते हैं। लेकिन पंद्रह साल के लिए बात की गई थी कि उच्चतम न्यायालय में अंग्रेजी भाषा रहेगी, लेकिन ये अभी तक ये जारी है। तो ये अंग्रेजी उच्चतम न्यायालय में भाषा के रूप में कार्य करती है। और एक भारत का राज्य भी है जिसके अंदर रा, राजभाषा अंग्रेजी है, तो वो नागालैंड राज्य है जिसके अंदर भारत की भाषा अंग्रेजी है। किस वाद विवाद में निर्णय यह किया, किस वाद में निर्णय यह कहा गया कि अधिकार को ना कम किया जा सकता है और ना ही समाप्त किया जा सकता है? तो अधिकार को ना कम किया जा सकता है ना समाप्त किया जा सकता है, ये बात कही गई थी गोलकनाथ विवाद के अंदर। और इसके अंदर ही कहा गया था कि ना अधिकारी को अधिकारों को कम किया जा सकता है, और ये 1967 के अंदर आया था कि ना अधिकार को कम किया जा सकता है ना ही समाप्त किया जाता है। मिरमा मिल्स आया था उन्नीस सौ उन्नीस सौ अस्सी के अंदर और केशवानंद भारती आया था 1973 के अंदर। त्रिस्तरीय पंचायती राज संस्थान की व्यवस्था किसमें उल्लेखित है? तो ये तो आपको जानते ही हैं, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का जो वर्णन है भाग, तो त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की जो बात की गई है वो भाग नौ के अंदर की गई है, याद रखें, क्योंकि आ, कई बार हमसे कंफ्यूजन में जैसे भाग यहाँ ग्यारह लिखा हुआ है, यह अनुसूची यानी शेड्यूल ग्यारह के अंदर पंचायती राज व्यवस्था की बात की गई कि जो भाग है भारतीय संविधान का, भारतीय संविधान के भाग नौ के अंदर पंचायती राज व्यवस्था की बात की गई है। तो काफ़ी ज़्यादा कॉन्शियस होकर इस चीज़ को याद रखें, बहुत कंफ्यूजिंग हो जाता है। कई बार मैंने देखा है कि ये पूछा गया है क्वेश्चन और कई बार हम गलती कर देते हैं इसके अंदर। तो भाग नौ के अंदर बताया गया पंचायती राज के बारे में, और जो अनुसूची है शेड्यूल शेड्यूल ग्यारह के अंदर पंचायती राज व्यवस्था का बताया गया, और शहरी नगरीय पंचा नगरीय प्रशासन यानी म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के बारे में बारहवें के अंदर बताया गया है शेड्यूल के अंदर। सामान्य इच्छा का संबंध, तो सामान्य इच्छा का आप जानते ही हैं, ये ग्रीन और रूसो से संबंधित है सामान्य इच्छा का सिद्धांत। सो ये क्वेश्चन थोड़ा गलत हो गया था, ये इनके द्वारा गलत पूछा गया। पॉसेसिव इंडिविजुअल, तो पॉसेसिव इंडिविजुअल, ये जो पॉसेसिव इंडिविजुअल का आइडिया दिया था ये सी वी मैकफेरसन है, सी वी मैकफर्सन के द्वारा ये आइडिया दिया गया पॉसेसिव इंडिविजुअल का। तो ये क्वेश्चन इसके अंदर ऑप्शन में नहीं था, तो ये गलत हो गया था, तो लेकिन याद रखें आगे काम आ सकता है हमारे। पॉसेसिव इंडिविजुअल का आइडिया दिया है सी वी मैकफेरसन जी ने। चौवनवा क्वेश्चन जो किस प्रकार है, किस शक्ति के आधार पर उच्चतम न्यायालय व्यवस्थापिका तीसरा अंग बन जाता है? तो ये जो न्यायिक पुनरावलोकन है, जुडिशरी रिव्यू के कोई कानून बना है वो सही बना है या नहीं बना है, ये चीज़ देखने का कार्य जब करती है, करता है जब उच्चतम न्यायालय, तो वो एक प्रकार से तीसरे सदन का ही रूप हो जाता है। और कई बार इनकी गाइडलाइन गाइडलाइंस भी कानून बनाने का कार्य करती है। ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो विशाखा जो मामला था उन्नीस सौ छियानवे के अंदर जो आया था, विशाखा गाइडलाइंस, जो ऑफिसों के अंदर महिलाओं के साथ कुछ भी दुर्व्यवहार होता है तो उसके संबंध संदर्भ में उन्होंने दिशा निर्देश दिए थे और वो अब कानून के रूप में है। तो ये एक प्रकार से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, तो ये उच्चतम न्यायालय इसका कार्य करता है। निम्नलिखित में से किसकी अध्यक्षता एक गैर गैर सदस्य द्वारा होती है, जो उस उसका सदस्य नहीं होता लेकिन उसकी अध्यक्षता करता है? तो यह राज्यसभा के उपराष्ट्रपति जो उसके सदस्य ना होने के बावजूद भी उसकी अध्यक्षता करते हैं। और ये जीके टाइप का क्वेश्चन था। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल कितना होता है? तो अंतर्राष्ट्रीय जो न्यायाधीश होते हैं न्यायालय के, उनका कार्यकाल नौ वर्ष का होता है। इनमें से कौन सी अमेरिका की राजनीतिक व्यवस्था की विशेषता नहीं है? तो अमेरिका के अंदर फिलिबस्टीन है, जेबीए निषेधाधिकार है यानी पॉकेट वीटो, और सेनेटरी वीटो भी है, लेकिन जो सामूहिक उत्तरदायित्व है ये पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के अंदर देखा जाता है। तो वहाँ पे तो प्रेसिडेंट प्रेसिडेंशियल डेमोक्रेसी है, तो वहाँ पे ये व्यवस्था नहीं है, ये भारत और यूके के अंदर देखी जाती है सामूहिक उत्तरदायित्व। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के पहले 20 वर्षों में किसने तीन बार इसकी अध्यक्षता की? तो जो राष्ट्रीय कांग्रेस की पहले 20 वर्षों में तीन बार अध्यक्षता की थी वो थे दादा भाई नेरोजी। इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ की थ्योरी भी दी थी, तो इनकी अध्यक्षता तीन बार तीन बार करी थी दादा भाई नेरोजी ने। यूएस की गन बोट डिप्लोमेसी किस देश के विरुद्ध थी? तो जो यूएस की गन बोट डिप्लोमेसी थी वो भारत के विरोध थी, विरोध में आई थी, क्योंकि सबसे जब भारत ने बांग्लादेश की आज़ादी के लिए युद्ध छेड़ दिया था तो यूएसए द्वारा अपने जंगी बेड़ी जंगी बेड़े थे वो भारत के तरफ कर दिए गए थे पाकिस्तान के समर्थन के लिए। तो इसी के विरोध में भारत ने रशिया के साथ अपना एक समझौता कर लिया था, फिर उन्होंने भी वहाँ से दबाव बनाया था और इसी दबाव को जो अपनी गन लेके ये अपनी बोट लेके आ गए थे, इसको दूर करने के लिए अमेरिका ने भारत भारत के विरुद्ध में ये गन बोट डिप्लोमेसी करी थी। तो ये मुख्य तौर पर ये थी कि भारत के विरोध भारत के विरोध में जो अमेरिका के द्वारा भारत को धमकाने के लिए अपनी जो जंगी बेड़े थे भारत की तरफ कर दिए गए थे, लेकिन भारत भी इसने बहुत चालाकी से रशिया के साथ अपना एक समझौता कर लिया और वहाँ से उन्होंने दबाव बनाया, जिसके कारण उनको पीछे हटना पड़ा। तो इसी डिप्लोमेसी को भारत के भारत के विरुद्ध किया गया था, यूएस की गन बोट डिप्लोमेसी से कहते हैं, गन बोट डिप्लोमेसी। तो ये भारत के विरोध में थी। ब्रिटेन और अमेरिका की राजनीतिक व्यवस्था में कौन सी विशेषता समान है? तो आप जानते हैं ब्रिटेन और भारत के अंदर संसदीय व्यवस्था यानी पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है। अध्यक्षात्मक व्यवस्था तो भारत के अंदर है नहीं ना वहाँ पे है। लोकतांत्रिक गणराज्य भी वहाँ पे नहीं है, क्योंकि वहाँ पे राजा राजा जो वहाँ का सर्वोच्च अध्यक्ष होता है, लेकिन भारत के अंदर रिपब्लिक व्यवस्था है, यानी जो भारत का हेड ऑफ द स्टेट होता है वो इलेक्टेड होता है, वहाँ पे इलेक्टेड नहीं होते हैं। सामाजिक पंथ निरपेक्ष बात भी नहीं है, तो यही सही था संसदीय व्यवस्था। सार्क का मुख्यालय कहाँ है? तो सार्क का मुख्यालय है काठमांडू में। और इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन अभी यूजीसी नेट 2022 के अंदर पूछा गया था, बिम्स्टेक का मुख्यालय कहाँ है? तो बिम्स्टेक का जो मुख्यालय है वो ढाका के अंदर है, इसको भी याद रखें। किसने गुटनिरपेक्ष की आलोचना एक स्वार्थ नीति के रूप में की थी? तो ये स्वार्ट्जबर्ग थे, स्वार्ट्जबर्ग, इन्होंने ही गुटनिरपेक्ष को एक स्वार्थ नीति अपने फायदे के लिए की गई नीति के तौर पर बताया था, तो इसका फर्स्ट ऑप्शन सही था। सामाजिक विज्ञान में अनुसंधान अवलोकन से प्रारंभ होता है और अवलोकन से ही समाप्त होता है। तो ये बात करी थी, अवलोकन से ही समाप्त होता है और अवलोकन पे ही खत्म होता है, ये बात करी है सिडनी वेब ने। बस इसको हम याद ही रख कर सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते, तो इसको याद रखें, सिडनी वेब जी ने ये बात कही थी। निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित नहीं है? तो इसके अंदर प्लेटो सुमेलित नहीं है। आगमनात्मक थ्योरी उन्होंने नहीं दी थी, उन्होंने निगमनात्मक थ्योरी का समर्थन किया था। नि, निगमनात्मक निगमनात्मक थ्योरी का उन्होंने समर्थन किया था। तो उसके अंदर उन्होंने ये बात कही थी, उन्होंने ये बात कही थी निगमनात्मक थ्योरी के अंदर जो कहा था उन्होंने कि जो नीचे से ऊपर की यानी साधारण से ऊपर जाने की, उस साधारण से उस ओर की जाने की बात करते हैं वो, यानी साधारण से विशिष्ट की ओर बात करते हैं। लेकिन जो आगमनात्मक विचारधारा होती है इससे अरस्तु जुड़े हुए थे आगमनात्मक इंडक्टिव थ्योरी के साथ। इसके अंदर बात की जाती है जो विशिष्ट से साधारण की ओर आने की बात की जाती है, लेकिन जो ये निगमनात्मक थ्योरी होती है उसके अंदर सामान्य से विशिष्ट की ओर यानी नीचे से ऊपर की ओर जाने की बात की जाती है। तो ये इसके साथ नहीं जुड़े थे, प्लेटो इसका सही आंसर था पहले का। हार्लेड लास हार्लेड लासबेल के प्रकाशन ने प्रारंभ किया। तो ये हार्वर्ड लासबेल बहुत इंपॉर्टेंट, लासबेल याद रखना इन्हें। नीति विज्ञान का सिद्धांत इनके द्वारा ही सिद्धांत किया गया था और इनकी बहुत फेमस पुस्तक थी politics who get what's when and how. तो इन्होंने लिखा था, ये लासवेल इसके साथ जुड़े हुए थे और नीति विज्ञान के सिद्धांत भी इन्हीं का दिया जाता है इनको श्रेय।
मैरी वॉस्टनक्राफ्ट निम्नलिखित में से किस नारीवादी विचारधारा से संबंधित है? तो जो मैरी वॉस्टनक्राफ्ट हैं वो जुड़ी हुई हैं उदारवादी नारीवाद के विचारधारा के साथ, क्योंकि ये first wave of the first wave of feminist के साथ भी जुड़ी हुई हैं। एंड ऑफ आइडियोलॉजी बहुत फेमस लेखक है हमारे end of ideology Daniel Bell, और इन्होंने बताया था कि विश्व पटल पे अब आइडियोलॉजी का अंत हो चुका है और एक वाइट कॉलर जॉब औद्योगिक समाज के अंदर, ग्लोबलाइजेशन के अंदर एक वाइट कॉलर जॉब का प्रतिनिधित्व होता जा रहा है और जितनी भी विचारधारा है उनका अस्तित्व अब खत्म हो चुका है। किसने सरकार के तीन प्राधिकृत कार्यों की पहचान की? तो आर्मंड ने करी थी सरकार के तीन प्राधिकृत कार्यों की पहचान, तो इसका आंसर सही था आलमंड। अल्पसंख्यक प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व अल्पसंख्यक प्रतिनिधित्व पद्धति में शामिल नहीं है, तो जो अल्पसंख्यक यानी आप नाम से ही समझ सकते हैं, तो ये माइनॉरिटी क्लास के वोट की बात करता है, तो इसके अंदर बहुमत तो हो ही नहीं सकता। तो बहुमत प्रणाली ना होने के साथ संचय वोट प्रणाली होती है, अनुपातिक प्रणाली होती है, सीमित मत प्रणाली होती है, लेकिन जो बहुमत प्रणाली है वो इसमें नहीं होती है। Wealth of nation, wealth of nation के साथ जुड़े हुए हैं एडम स्मिथ। एडम स्मिथ ने वेल्थ ऑफ नेशन का आइडिया दिया है। Imperialism the highest state of capitalism, बहुत फेमस कथन है ये इनका। लेनिन ने ये कथन कहा है the imperialism the highest state of capitalism. Who describe India as a soft state? तो गुरनार मिडर, गुरनार मिडर ने एशियन ड्रामा पुस्तक के अंदर भारत को एक सॉफ्ट स्टेट के रूप में वर्णित किया था। शैलिंग के मिक्स मोटिव गेम की अवधारणा संबंधित है। जो शैलिंग ने मिक्स मिक्स मोटिव गेम, तो मिक्स वोटिंग गेम जो संबंधित थी, उन्होंने मनोविज्ञान और सामाजिक दृष्टिकोण, मनोविज्ञान और सामाजिक दृष्टिकोण के ऊपर ये बात कही थी। इसका थर्ड ऑप्शन सही था। चौहत्तरवां क्वेश्चन जो कि मैचिंग करना था हमें, एक बार देख लेता हूँ मैं। चौहत्तरवां क्वेश्चन जो कि मैचिंग से संबंधित था, तो जो इन्होंने Answer key के अंदर दिए मैं उसके हिसाब से आपको बता रहा हूँ। इन्होंने बी आंसर सही बताया इसका। तो ए का कॉम्पिटिटिव पॉलिटिक्स डहल के साथ जोड़ा है इन्होंने, और इकोलॉजी को जोड़ा है, इकोलॉजी सेकंड मेरे को कंफ्यूजिंग मेरे को भी लगा है क्योंकि जो इकोलॉजी का आइडिया दिया था, इकोलॉजी का आइडिया रिग्स ने दिया है, और प्रोवर्ब एंड एडमिनिस्ट्रेशन ये साइमन ने बात करी थी, और प्रिंसिपल ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन ये विलो इसके साथ विलोबी के साथ जुड़े हुए थे। तो इसके अंदर थोड़ा कंफ्यूजन था प्रोवर्ब और इसके अंदर सेकंड का थर्ड था और फर्स्ट का फोर्थ, तो इन्होंने यही आंसर दिया है इसका, तो आप देख सकते हैं इस प्रकार से इसका इन्होंने आंसर दिया है।
और ये भी मैचिंग से रिलेटेड था पिछहत्तरवां क्वेश्चन, तो आइए इसको भी देख लेते हैं एक बार। तो ये वाला थोड़ा, हाँ वो वाला सही था मैचिंग, इसका सेकंड ही सही था, लेकिन जो ये वाली मैचिंग थी इसके अंदर कुछ थोड़ा गलत हो गया है, क्योंकि इन्होंने भी कंफर्म नहीं किया है, लेकिन जितना इसके अंदर समझ पा समझ पा रहा हूँ मैं, इसके अंदर थर्ड इसका सही जा रहा था कि मिलेट ने, मिलेट का सेकंड है यूनिटी ऑफ कमांड, मोने और रिले, मोने और रिले ने सुपरविजन, तो मोने और रिले का जुड़ा हुआ है स्पैन ऑफ कंट्रोल के साथ, जितना मुझे पता है, तो यही गलत हो रहा था, मोने और रिले ने इनके साथ जुड़े हुए हैं थर्ड का तीसरा। तो एक बार आप इसको कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं मुझे, क्योंकि मैं अभी इसको पूरे अच्छी तरीके से समझ नहीं पाया था क्वेश्चन को भी, और ये क्योंकि मोने और रिले जुड़े हैं स्पैन ऑफ कंट्रोल के साथ, फ्योल जुड़े हैं यूनिटी ऑफ कमांड के साथ, मिलेट का कंफर्म नहीं है, कोऑर्डिनेशन का थ्योरी भी इसके अंदर नहीं है। तो एक बार आप मुझे ज़रूर बताएं इसका कमेंट में आंसर एग्जैक्ट। Will Kymlicka ने बहुलवाद संस्कृति के इतिहास को तीन अवस्थाओं में विभाजित किया है, निम्नलिखित में से कौन उनमें से सही नहीं है? तो जो इन्होंने विल किमलिका ने जो आइडिया दिया था उसके अंदर सही नहीं है, तो इसके अंदर इन्होंने बहुलवाद, बहुल बहुसंस्कृतिवाद धर्मनिरपेक्षता के रूप में, तो ये इनका सही नहीं है, बाकी ये सभी सही है। बहुलवादी संस्कृति समुदाय के रूप में, उत्तर उदारवादी ढांचे में बहुल संस्कृतिवाद, बहुसंस्कृतिवाद राष्ट्र निर्माण की एक प्रक्रिया के रूप में, लेकिन जो धर्मनिरपेक्षता के रूप में ये बात कही थी ये नहीं थी, बाकी सारा सही था इसके अंदर। निम्नलिखित में से कौन सही नहीं है? तो इसके अंदर जो सही नहीं है वो बताना था। तो जो आ, माइकल इसके अंदर आ, मैं देख लेता हूँ एक बार सतहत्तरवा question, which of the following is not correctly match. तो इसमें से जो सही सुमेलित नहीं है वो नागरिकता का बहुलवादी सिद्धांत ये वॉलजार ने नहीं दिया है। वॉलजार एक कम्युनिटेरियन थिंकर है, यानी समुदायवादी। तो समुदायवादी जो थिंकर होते हैं वो समुदाय के द्वारा ही व्यक्ति के विकास या व्यक्तित्व के निर्माण की बात करते हैं, वो इंडिविजुअल की बजाय कम्युनिटी के कम्युनिटी को महत्वपूर्ण देते हैं। तो ये नागरिकता के बहुलवादी पक्ष के साथ नहीं जुड़े हुए थे। नागरिकता के उदारवादी पक्ष के साथ टी एच मार्शल जुड़े हुए हैं, नागरिकता के स्वतंत्रतावादी तत्व के साथ रॉबर्ट नाजिक जुड़े हुए हैं, नागरिकता के समुदायवादी परिप्रेक्ष्य के साथ हन्ना आरेंट जुड़ी हुई है। लेकिन जो ये वॉलजार हैं, ये वॉलजार नहीं जुड़े हुए हैं, ये कम्युनिटेरियन थिंकर थे। टैगोर ने अपनी किस पुस्तक में विधि और स्वतंत्रता की समस्या पर विस्तृत विचार किया है? तो जो विधि और स्वतंत्रता की ऊपर इन्होंने बात करी है, ये साधना ए रियलाइजेशन ऑफ लाइफ, इसके अंदर इन्होंने विधि और स्वतंत्रता की बात की है। जब आपातकाल की उद्घोषणा जारी हो हो तब मूल अधिकार को स्थगित करने संबंधित प्रावधान लिया गया। तो ये लिया गया है आपातकाल के अंदर, आपातकाल के अंदर जो हमारे अधिकारों को स्थगित कर दिया जाता है। ये जर्मनी के वाइमर संविधान से लिया गया है। वाइमर संविधान यानी जो हिटलर से पहले का संविधान था वहाँ से लिया गया है। और भारत के अंदर तीन प्रकार के आपातकाल की घोषणा की गई है। तीन सौ बावन यानी पूरे देश के अंदर आपातकाल, तीन सौ छप्पन यानी राज्य के अंदर आपातकाल, और तीन सौ साठ यानी आर्टिकल तीन सौ साठ यानी कि फाइनेंशियल आपातकाल। तो ये आज तक लगा नहीं है भारत के अंदर। और चार बार राष्ट्र राष्ट्र देश के अंदर आपात, माफ़ कीजिएगा, तीन बार राष्ट्रीय आपातकाल लग चुके हैं और ये अभी तक लगा नहीं है वित्तीय आपातकाल। तो ये सभी आर्टिकल आपातकाल से संबंधित थे। वह पहला नियम था जिसके आधार पर ब्रिटेन में लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना की गई थी। तो जो लोक कल्याणकारी राज्य की वहाँ पे स्थापना की गई थी वो पुअर लॉ यानी कि वहाँ पे जो वेलफेयर स्टेट है, जो लोगों पर खर्चा किए जाते हैं अमीर लोगों से लेके और जो लोगों के ऊपर खर्च किया जाता है, लोक कल्याणकारी राज्य यानी वेलफेयर स्टेट, तो ये पुअर लॉ के द्वारा ही किए जाते हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य हैं? तो ये पंद्रह सदस्य होते हैं संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के अंदर, जिसके अंदर दस सदस्य अस्थायी होते हैं और पांच सदस्य स्थायी होते हैं जिनके पास वीटो वीटो पावर होती है। भारत ने सर्वप्रथम सुरक्षा परिषद में कश्मीर के संबंध में शिकायत दर्ज करी थी। तो ये भारत ने उन्नीस सौ अड़तालीस के अंदर सबसे पहले यूएन के अंदर कश्मीर समस्या को उठाया था। प्रत्यक्ष लोकतंत्र पाया जाता है, तो प्रत्यक्ष लोकतंत्र पाया जाता है स्विट्जरलैंड के अंदर। और यहाँ पे बहुल कार्यपालिका होती है, प्लुरलिस्टिक एग्जीक्यूटिव होती है, जहाँ पे सात लोग होते हैं, तो वहाँ पे ये निर्णय लेते हैं। तो स्विट्जरलैंड इसका सही आंसर है, प्रत्यक्ष लोकतंत्र स्विट्जरलैंड में पाया जाता है। लोकतंत्र एक एक संज्ञा है मगर उससे एक विशेषण होना चाहिए, यह किसने कहा? तो ऐसे क्वेश्चन को तो क्या कर सकते हैं हम, सिर्फ याद ही कर सकते हैं। तो ये बात कही थी, ये बात की है लुकास ने कि लोकतंत्र एक संज्ञा है और उसे एक विश्लेषण होना चाहिए, लुकास के द्वारा ये बात कही थी, इसका पहला ऑप्शन सही है। विदेश नीति के अध्ययन में लिंकेज राजनीति शब्द किसने दिया था? तो लिंकेज राजनीति शब्द, लिंकेज राजनीति शब्द दिया है जेम्स रोजेनाउ, जेम्स रोजेनाउ ने लिंकेज राजनीतिक शब्द दिया है। और ये क्वेश्चन हमारे एक प्रकार से जीके के भी काम आ सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। Which which is the line that divide India and Pakistan? तो रेड क्लिफ रेखा जो है भारत और पाकिस्तान को डिवाइड करती है और ये भारत और बांग्लादेश को भी डिवाइड करती है। डूरंड रेखा पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बीच है, पाक स्टेट भारत और श्रीलंका के बीच में है, और मैकमोहन जो रेखा है वो भारत और चाइना के बीच में है। और ये क्वेश्चन थे ये बात के, ये इंग्लिश से इंग्लिश से रिलेटेड है सारे क्वेश्चन। तो हमारे जो politicalscience के क्वेश्चन थे ऊपर के हमारे politicalscience के क्वेश्चन थे और बाकी इंग्लिश के थे और ऊपर Himachal Pradesh के जीके से संबंधित थे। तो उम्मीद करता हूँ आपको अच्छी लगी होगी वीडियो। अगर कुछ कमी रह गई है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं और आने वाली वीडियो के अंदर मैं उसको सुधार करने की कोशिश ज़रूर करूँगा जो भी कमी रह गई होगी। अगर आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा और अपना नाम रोशन कीजिए, अपने परिवार का नाम रोशन कीजिए, अपने देश का नाम रोशन कीजिए। इसी उम्मीद के साथ thank you so much for watching my video. दिल से आभार आप सभी का।